Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, tunisha sharma case में बहन Falaq Naaz Shafaq Naaz ने आज के दिन यानी कि 2 जनवरी को की प्रेस कॉन्फ्रेंस। रिपोर्टर्स के तीखे सवालों का दिया करारा जवाब और साफ तौर से बताया किस तरह से तुनिशा की मां केस को पूरे तरीके से गुमराह करने की कोशिश कर रही हैं। साथ ही साथ एक बात और Falaq Naaz ने हाल ही में अपने अपलोड किए जान देने के पीछे की असली वजह उनका भाई sheezan khan नहीं बल्कि उनका ex-boyfriend है। जी हाँ दोस्तों, जब से Shafaq Naaz और Falaq Naaz ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके बाद से ही एक वीडियो लगातार सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है जिसमें tunisha sharma अपने ex-boyfriend के साथ नजर आ रही हैं। चंडीगढ़ में काफ़ी लंबे समय तक वो एक लड़के के साथ उनके परिवार वालों के साथ रहती थी। अक्सर गौरव नाम के एक यूट्यूबर के साथ उनके वीडियोस नजर आए हैं जिनमें वो गौरव के परिवार वालों के साथ भी अच्छा बॉन्ड शेयर करती हुई नजर आ रही हैं। खबर है कि हाल ही में वो जब वापस आ रही थी चंडीगढ़ से तो वो काफ़ी ज़्यादा उदास थी। उनका दिल काफ़ी ज़्यादा टूट चुका था क्योंकि कहीं ना कहीं उनके और उनके ex-boyfriend के रिश्तों में खटास आ गई थी और उसने उन्हें धोखा भी दिया था और यही ट्रॉमा वो सहन नहीं कर पा रही थी। एक के बाद एक मिले बचपन से धोखे और दूर होते सबसे करीब लोगों की वजह से वो अंदर ही अंदर टूटती जा रही थी। अपने पिता के जाने का सदमा वो भुला नहीं पाई थी। तो वहीं उन्होंने इस बात को भी साफ किया कि जहां एक तरफ उन्हें अपने ex-boyfriend से धोखा मिला था तो sheezan khan के साथ उनका रिलेशनशिप जो ब्रेकअप हुआ वो पूरे तरीके से म्यूचुअल कंसर्न पर था, लेकिन लगातार उनकी ज़िंदगी से उनके चाहने वाले जा रहे थे और तुनिशा की मॉम उन पे बहुत ही ज़्यादा सख्ती दिखाती थी और यही सब वो सहन नहीं कर पाई, अंदर ही अंदर टूटती रही और इसीलिए उसने अचानक से अपनी जान देने का फैसला कर लिया। किसी भी तरीके से इसमें sheezan khan की इन्वॉल्वमेंट नहीं है। आप क्या कहेंगे? क्या आप Falaq Naaz के स्टेटमेंट से करते हैं अग्री? हमें कमेंट करके अपने व्यूज़ आप ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।